दोस्तों, स्विगी में आप delivery boy का जॉब करके हर महीने मिनिमम बीस हज़ार रुपये से लेकर मैक्सिमम चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये तक कमा सकते हो। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्विगी में आप घर बैठे कैसे अपना ज्वाइनिंग प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं इसकी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। स्विगी का जो ज्वाइनिंग प्रोसेस है वो अब टोटली बदल चुका है। पहले स्विगी में ज्वाइन करने के लिए इसके ऑफिस पे जाना पड़ता था, लेकिन अब आप घर बैठे अपना आईडी क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन इसका जो ऑनलाइन ज्वाइनिंग प्रोसेस है उसमें कुछ चीज़ों में अभी बदलाव किए गए हैं, जैसे कि व्हीकल को लेकर और इसके वर्किंग को लेकर, जो कि आगे आप लोगों को ज्वाइनिंग प्रोसेस के दौरान समझ में आ जाएंगे। और दोस्तों, स्विगी में अभी ज्वाइन करने पर आठ हज़ार रुपये तक का ज्वाइनिंग बोनस भी दिया जा रहा है। तो ये सही समय है जहां पर आप स्विगी में as a delivery boy join करके एक अच्छा अर्निंग हर महीने कर सकते हैं। तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखेंगे। और आगे बढ़ने से पहले बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो अब स्विगी में ज्वाइनिंग प्रोसेस कैसे किया जाता है वो पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ। देन इसके बाद मैं आप लोगों को स्विगी में ज्वाइन करने के बाद आप लोगों को रेड कार्ड किस तरह से मिलेगा और ऐप का आप लोगों को यूज़ कैसे करना है वो ज्वाइनिंग प्रोसेस के बाद बताऊंगा। तो अब ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जैसे आप उस लिंक पर क्लिक कर देते हो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आपको एंटर योर डिटेल पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना नाम, मोबाइल नंबर और आप किस सिटी में ज्वाइन करना चाहते हो उस सिटी का नाम आपको सिलेक्ट करके नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप अपनी सारी डिटेल सबमिट कर देते हो आपको स्विगी की तरफ से तुरंत एक टेक्स्ट मैसेज में स्विगी का लिंक आ जाएगा। उस लिंक पर आप जैसे क्लिक कर दोगे आप सीधा प्ले स्टोर पे कनेक्ट हो जाओगे। वहां से आपको स्विगी डिलीवरी पार्टनर ऐप को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे आप उस ऐप को ओपन करते हो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाता है। नीचे आपको ओके पर क्लिक कर देना है। फिर कुछ परमिशन आपसे मांगी जाएंगी, उससे आपको अलाउ कर देना है। फिर यहाँ पर से आपको अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, मोबाइल नंबर डालना है और नीचे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। फिर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आता है, वो ओटीपी यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपका जो लाइव लोकेशन है वो लोकेशन यहाँ पर ले लेता है। तो अगर आपका लाइव लोकेशन जहाँ पर आप काम करना चाहते हो वही है तो फिर आपको आपके सिटी का नाम दिखाई देगा। और नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पर आप लोगों को तेरह लाख तक का इंश्योरेंस कवर मिलता है। और अगर आप किसी और सिटी में काम करना चाहते हो तो नीचे चेंज सिटी का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो सारे सिटी के ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। इसमें आप सर्च भी कर सकते हो, तो उस सिटी को सिलेक्ट कर लेना है और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से मेन होम पेज आपके सामने खुल जाता है। अब यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पर तीन स्टेप दिए गए हैं जिसे आपको ध्यान से समझना है। पहली है प्रोफाइल वाली स्टेप, इस पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है, नीचे आपका जेंडर सिलेक्ट करना है और कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
फिर यहाँ पर आपकी बैंक डिटेल जो है वो आपको सबमिट करनी है, जैसे कि account number, bank name, IFSC code, ये सब कुछ आपको यहाँ पर फिल करना है और नीचे वेरीफाई बैंक डिटेल पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अपलोड your document, document में आप जैसे कि देख पा रहे हो सबसे पहले आइडेंटिटी प्रूफ। आइडेंटिटी प्रूफ में आपके पास यहाँ पर दो चॉइस है, जैसे कि आधार कार्ड और वोटर आईडी। जो भी आपके पास है वो ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है। नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस। तो जैसे कि आइडेंटिटी प्रूफ में आपने एग्जांपल के तौर पर आधार कार्ड सिलेक्ट कर लिया, तो नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो आपके पास दो ऑप्शन है, फ्रंट साइड और बैक साइड का फोटो अपलोड करने का। तो जैसे आप फ्रंट साइड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पर से आप लाइव यानी कि कैमरे के थ्रू आप वहाँ पर तुरंत अपने आधार कार्ड का फोटो ले सकते हो, या फिर ऊपर आप जैसे कि बीच में देख रहे हो अपलोड फ्रॉम गैलरी, इसका भी ऑप्शन दिया गया है। इस पर आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो आपके सामने गैलरी का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पर से आपके कैमरे में से अगर पहले से फोटो लिया हुआ है तो वो फोटो आप लोगों को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। फिर इस तरह से आपको इंटरफेस दिखाई देगा। फोटो सिलेक्ट करने के बाद नीचे आप लोगों को कंफर्म अपलोड पे क्लिक कर देना है। अब उसी तरह से आप लोगों को आधार कार्ड का बैक साइड का फोटो भी अपलोड करना है। Then इसके बाद पैन कार्ड, पैन कार्ड पे भी सेम आप लोगों को जैसे आप फ्रंट साइड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना है। Then इसके नीचे ड्राइविंग लाइसेंस का भी फ्रंट साइड और बैक साइड, ड्राइविंग लाइसेंस में आप फ्रंट साइड का बैक साइड में भी सेम वही फोटो अपलोड कर सकते हो। जैसे आप ये सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड कर देते हो, नीचे आप लोगों को कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। आप जैसे कि देख पा रहे हो सारे जो डॉक्यूमेंट है उसके नीचे आप लोगों को राइट टिक लगी हुई दिखाई दे रही है। आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर आपसे यहाँ पर लाइव सेल्फी लिया जाता है, नीचे ओपन कैमरा पे आपको क्लिक करना है और अपना एक यहाँ पर एक क्लियर सेल्फी ले लेना है। प्रोसीड टू कैप्चर पे आप जैसे क्लिक कर देते हो तो अपना लाइव सेल्फी जो आपने लिया है वो इस तरह से आपको दिखाई देगा। अगर आप चेंज करना चाहते हो तो क्लिक अगेन पे आप क्लिक करके उस फोटो को चेंज कर सकते हो। अगर फोटो आपका सही क्लियर आया है तो नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब आप जैसे कि देख पा रहे हो प्रोफाइल जो है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है वर्क सेटिंग का। अब यहाँ पर आप स्टार्ट now पे जैसे क्लिक कर दोगे तो इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब आप यहाँ पर जैसे कि देख पा रहे हो, यहाँ पर आपने जो सिटी सिलेक्ट की है उस सिटी में जो जो लोकेशन है वो लोकेशन आपको सारे यहाँ पर दिखाई देते हैं। सबसे ऊपर आप लोगों को जो आपसे एरिया के नजदीक से जो भी लोकेशन है वो नजदीक वाला एरिया लोकेशन आपको दिखाई देगा। और वहां पर नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो जो अर्निंग है वीकली जो भी आपका अर्निंग लोकेशन के हिसाब से आपको अलग अलग यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जैसे कि जो पहला ही लोकेशन यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है उसमें हर वीक बारह हजार रुपए तक का अर्निंग मैं कर सकता हूँ। और यहाँ पर ज्वाइनिंग बोनस जो है इस एरिया में आठ हजार रुपए तक दिया जा रहा है। उसके नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पर और लोकेशन है, लोकेशन के हिसाब से अर्निंग और ज्वाइनिंग बोनस जो है वो अलग अलग दिया जाता है। तो जहां पर भी आपको अर्निंग की अपॉर्चुनिटी जो है वो ज्यादा लग रही है तो उस लोकेशन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। हो सकता है कि आपके एरिया से थोड़ा वो एरिया दूर हो, लेकिन अगर अर्निंग ज्यादा हो रहा है तो वो एरिया सिलेक्ट करना कभी भी ठीक रहेगा। तो जैसे आप वो लोकेशन सिलेक्ट कर लेते हो नीचे आप लोगों को कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाता है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था ज्वाइनिंग के शुरुआत के दौर में, यहाँ पर अभी कुछ प्रोसेस में चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि व्हीकल को लेकर यहाँ पर अभी बाइक और ईवी वाला ऑप्शन ही दिया गया है, यानी कि साइकिल वाला जो ऑप्शन था वो अभी यहाँ पर से निकाल दिया गया है। सिर्फ दो ऑप्शन है, पहला है बाइक का और दूसरा है ईवी का। तो यहाँ पर आप ईवी के नीचे देख पा रहे हो साइकिल not allowed. तो जैसे आप इसमें से कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करते हो, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर आपने बाइक वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया, नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब दूसरा जो बदलाव है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि यहाँ पर एक और बदलाव है आपके वर्किंग को लेकर। अब वर्किंग में यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हो, यहाँ पर दो तरह के डिलीवरी के ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। पहला है इंस्टामार्ट का, यानी कि इंस्टामार्ट ग्रोसरी का, और दूसरा है फूड ग्रोसरी एंड पार्सल का। अब यहाँ पर अगर आप पहला वाला ऑप्शन सिलेक्ट करते हो तो पहले वाले ऑप्शन में आप जैसे कि देख पा रहे हो quick order within four kilometres from same Swiggy store, यानी कि यहाँ पर आप लोग अगर पहला ऑप्शन सिलेक्ट करते हो तो आपको स्विगी का एक स्टोर मिलता है आपके लोकेशन में। उस लोकेशन पर आप लोगों को जाकर वहां पर लॉगिन करना होता है, वहां पर से आपको ऑर्डर जो है वो कलेक्ट करने हैं, जैसे कि जेप्टो में या फिर ब्लिंकिट में किए जाते हैं। और वहां पर से आपको चार किलोमीटर तक का ही एरिया मिलता है जहां पर आपको डिलीवरी करना है, यानी कि आपको डिलीवरी करने के लिए ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है। तो अगर आप पास-पास के ऑर्डर डिलीवर करना चाहते हो तो ये आप पहला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। लेकिन इसमें एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो, जो भी आप पार्सल लोगे तो एक साथ आप लोगों को कई पार्सल मिलते हैं, यानी कि एक ही कस्टमर की ऑर्डर होती है, लेकिन ज़्यादा उस ऑर्डर में जो पार्सल है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है, यानी कि इसकी एक बैग जो है वो बैग भी बड़ी साइज़ की आपको मिलती है। अब इसमें भी आप जैसे कि देख पा रहे हो आठ हज़ार रुपये तक का ज्वाइनिंग बोनस दिया जा रहा है। अब उसके नीचे जो सेकंड ऑप्शन है इसमें फूड, ग्रोसरी और पार्सल, इसमें से कोई भी ऑर्डर आपको आ सकता है। लेकिन ये जो ऑर्डर है, जो भी एरिया आपने सिलेक्ट किया है उस एरिया में आप लोगों को जो किलोमीटर है वो किलोमीटर फिक्स नहीं दिया गया है। हो सकता है कि कोई ऑर्डर आपको चार किलोमीटर तक की भी मिले और कोई ऑर्डर आप लोगों को दस या पंद्रह किलोमीटर तक की भी मिल सकती है। अब आपने कौन सा लोकेशन सिलेक्ट किया है उस पर यह किलोमीटर डिपेंड करता है। इसमें भी आप लोगों को ज्वाइनिंग बोनस आठ हज़ार रुपये तक का दिया जा रहा है। तो अब वो आपको डिसाइड करना है कि आप इसमें से कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करते हो। अगर आपको पास-पास के ऑर्डर डिलीवर करना है तो पहला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अगर आप लोगों को एक पर्टिकुलर किसी स्टोर पे काम नहीं करना, आप ओवरऑल आपके उस लोकेशन में काम करना चाहते हो तो फिर ये दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना है। जैसे आप कोई एक ऑप्शन सिलेक्ट कर लेते हो, नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। Select your preferred work timing, यानी कि आप कौन से टाइमिंग में काम करना चाहते हो। अभी यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है फुल टाइम का, जिसमें आपको वीक में छह दिन यहाँ पर लॉगिन रहना है। वैसे ये कोई कंपलसरी नहीं कि आपको छह दिन लॉगिन ही रहना पड़ता है, लेकिन आगे जो मैं आप लोगों को यहाँ पर रेट कार्ड बताने वाला हूँ, रेट कार्ड में जो आप लोगों को इंसेंटिव मिलता है वो इंसेंटिव अगर आप एक्स्ट्रा लेना चाहते हो तो उसके लिए अगर आप ये छह दिन कंप्लीट कर लेते हो तो आप अर्निंग ज़्यादा कर सकते हो। तो अगर आप छह दिन लॉगिन रहते हो तो आप जैसे कि नीचे देख पा रहे हो अप टू ट्वेल्व थाउजेंड, यानी कि आप बारह हज़ार रुपये से ज़्यादा तक आप एक वीक में अर्निंग कर सकते हो। और उसके नीचे फुल टाइम में एक और ऑप्शन दिया गया है जिसमें आप सिर्फ फ्राइडे, सैटरडे और संडे काम कर सकते हैं। इसमें आप वीकली दस हज़ार रुपये तक का अर्निंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि अगर आप ऊपर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेते हो और अगर आपको पार्ट टाइम भी काम करना है यानी कि फ्राइडे, सैटरडे, संडे, तो भी आप काम कर सकते हो, और अगर आपको फुल टाइम भी करना रहा तो भी कर सकते हो। तो जैसे आप ऑप्शन सिलेक्ट कर लेते हो, नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस खुल जाता है। यहाँ पर अब आप जैसे कि देख पा रहे हो ज्वाइनिंग बेनिफिट्स जो है वो आपको यहाँ पर इस तरह से दिखाई दे रहे हैं। पहला है अर्निंग को लेकर, जो कि आप हर वीक बारह हजार रुपए तक का अर्निंग कर सकते हैं। दूसरा है ज्वाइनिंग बोनस, जो कि आठ हजार रुपए तक का आपको दिया जा रहा है। तीसरा है आप लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस, जो कि दस लाख रुपए तक का मिलता है। और चौथा ऑप्शन जो अभी के यहाँ पर दिया गया है, यानी कि जो ऑफर आपको दिया जा रहा है वो है फ्री टी शर्ट और बैग का। तो अभी आपको स्विगी की तरफ से इसकी बैग और टी शर्ट जो है वो फ्री में दी जा रही है। पहले बैग और टी शर्ट का जो था वो आप लोगों को फीस देना पड़ता था, लेकिन अब वो टोटली फ्री है। अब ये फ्री कैसे है आगे आपको पता चलेगा। तो आप लोगों को क्या करना है, नीचे आप लोगों को pre book your T shirt पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर से अब जैसे कि आप देख पा रहे हो तीसरा जो ऑप्शन है वो खुल जाता है, ऑर्डर स्विगी डिलीवरी किट। आप लोगों को स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, अब आपके टी शर्ट की जो साइज है वो आपको सिलेक्ट करनी है, लेकिन नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो delivery will happen after one order, यानी कि जो आपका ये बैग और टी शर्ट है आप ज्वाइन करते बराबर जैसे आपका आईडी एक्टिव हो जाता है, आईडी एक्टिव होने के बाद आप लोगों को फर्स्ट ऑर्डर जो है वो पहले कंप्लीट कर लेनी है, then इसके बाद ही आप लोगों को बैग और टी शर्ट की जो डिलीवरी है वो आपके घर पर की जाएंगी। अब जैसे आप नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आप जिस एड्रेस पर अपनी बैग और टी शर्ट बुलाना चाहते हो वो एड्रेस आप लोगों को यहाँ पर फिल करना है। जैसे आप सारा एड्रेस आपका फिल कर देते हो, नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। फिर इस तरह से इंटरफेस आपके सामने खुल जाता है। अब यहाँ पर आप जैसे कि नीचे देख पा रहे हो, यहाँ पर जो बैग और टी शर्ट है वो यहाँ पर आपको ऑर्डर करने के लिए दो रुपए आपको ऑनलाइन यहाँ पर पे करने हैं। अब यहाँ पर नीचे आप लोगों को आपने जो एड्रेस फिल किया है वो एड्रेस आपको दिखाई दे रहा है। नीचे आपको I agree वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस छोटे से बॉक्स में आपको क्लिक करना है और नीचे प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है। फिर आप यहाँ पर गूगल या फिर आप फोन पे या फिर पेटीएम के जरिए ये जो दो रुपए है वो ऑनलाइन ट्रांसफर कर सकते हो। जो भी ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है उसके जरिए आप लोगों को दो रुपए यहाँ पर ऑनलाइन पे कर देने हैं। जैसे आप यहाँ पर पेमेंट करवा देते हो फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा डिलीवरी किट कंप्लीट का। फिर आप लोगों को फिर से इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा रेडी फॉर राइड, लेकिन अभी यहाँ पर जो आपका आईडी है वो एक्टिव नहीं हुआ है। जैसे आपको इस तरह से इंटरफेस दिखाई दे, नीचे आप लोगों को आना है। नीचे आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पर आप लोगों को जो इसका लाइव ट्रेनिंग है वो पहले कंप्लीट करना है। नीचे आप जैसे ही वॉच then delivery पर क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑनलाइन ट्रेनिंग का कोर्स होता है जो कि कंप्लीट करना है, जो कि पाँच से दस मिनट का होता है। ये कंप्लीट किए बिना आप अगला स्टेप आपका जो है वो शुरू नहीं होगा। तो जैसे आप यहाँ पर से आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट कर लोगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा कॉन्ग्रेचुलेशंस का, यानी कि आपने जो ट्रेनिंग कोर्स है वो कंप्लीट कर लिया है। अब ऊपर आप जैसे कि देख पा रहे हो अपलोड नाउ पे आप लोगों को क्लिक करना है। आपने जो सारे डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं वो आपको फिर से एक बार चेक करने हैं, कोई डॉक्यूमेंट रिजेक्ट तो नहीं हो गया। अब जैसे आपके सारे डॉक्यूमेंट अगर आपने बराबर तरीके से फिल कर दिए हैं तो आप लोगों को एक से दो दिन का वेट करना है। आपको स्विगी की तरफ से, यानी कि आपने जो हब सिलेक्ट किया है वहां पर से आप लोगों को एक कॉल आ जाएगा। कॉल आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, वो आपका जो आईडी है वो ऑनलाइन एक्टिव करा के देते हैं। लेकिन जैसे ही आपका आईडी एक्टिव हो जाए आप लोगों को तुरंत दूसरे दिन से ही काम शुरू करना है। ज़्यादातर लोग क्या गलतियां कर रहे हैं, आईडी तो एक्टिव कर ले रहे हैं लेकिन वर्किंग नहीं कर रहे। इससे क्या हो रहा है, उनका जो आईडी है वो कंपनी की तरफ से डीएक्टिवेट करा के दिया जा रहा है और जैसे आईडी डीएक्टिवेट हो जाए दोबारा उनका जो आईडी है वो एक्टिव होने में फिर उन्हें प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए ये प्रॉब्लम आपके साथ ना हो, इसलिए शुरुआत में आप लोगों को यहाँ पर जो है डिलीवरी शुरू कर देना है। अब ये तो हो गया आपका ऑनलाइन ज्वाइनिंग प्रोसेस। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ज्वाइन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर रेड कार्ड मिलता है, तो रेड कार्ड इंसेंटिव आपको किस तरह से दिया जाता है वो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो पहला जो रेड कार्ड है इसमें आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पर अगर आप सात ऑर्डर डिलीवर कर देते हो तो सत्तर रुपये आप लोगों को एक्स्ट्रा मिलेंगे और अगर आप तेरह ऑर्डर डिलीवर करते हो तो एक सौ साठ रुपये आप लोगों को एक्स्ट्रा मिलते हैं। नीचे यहाँ पर कुछ कंडीशन भी दी गई है, तो आपको जो रेड कार्ड मिलेगा आप लोगों को रेड कार्ड में पहले कंडीशन देख लेनी है, क्योंकि कंडीशन अगर आपने कंप्लीट नहीं की तो आप लोगों को इंसेंटिव नहीं मिलेगा। उसके बाद दूसरा इंसेंटिव स्लैब है, इसमें आप अगर अठारह ऑर्डर कंप्लीट करते हो तो दो सौ तीस रुपये का अर्निंग होता है। तेईस ऑर्डर में तीन सौ तीस रुपये एक्स्ट्रा आपको इंसेंटिव दिए जाते हैं और अगर आपके उनतीस ऑर्डर डिलीवर हो जाते हैं तो चार सौ दस रुपये का एक्स्ट्रा इंसेंटिव आप यहाँ पर से ले सकते हो। अब ये तो हो गया आप लोगों को जो इंसेंटिव स्लैब है वो। अब यहाँ पर जैसे ही आपका आईडी एक्टिव हो जाए, आईडी एक्टिव होने के बाद जैसे आप अपने डिलीवरी पार्टनर ऐप ओपन करते हो तो इस तरह से इंटरफेस आपके सामने खुल जाता है। अब यहाँ पर से आप लोगों को क्या करना होता है, सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर से अपनी शिफ्ट जो है वो बुक करनी है, यानी कि आप कौन से टाइम में काम करना चाहते हो वो शिफ्ट आप लोगों को पहले बुक करके रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो शिफ्ट है वो बुक हो जाते हैं। तो अगर आप बाद में काम करना चाहो और शिफ्ट अगर फुल हो गई हो तो फिर आप उस टाइम पे काम नहीं कर सकते। तो जैसे आप शिफ्ट अपने बुक कर लो उसके बाद जो आपका टाइमिंग है उस टाइम में आपको लॉगिन रह के यहाँ पर ऑर्डर डिलीवर करने हैं। अब नीचे यहाँ पर ऐप में कई ऑप्शन दिए गए, जैसे कि अर्निंग का, माई शिफ्ट का, नोटिफिकेशन का, मोर का। इसमें जाकर आप और भी जानकारी अपने पार्टनर ऐप से ले सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से स्विगी में आप ज्वाइन करके हर महीने मिनिमम बीस हजार से लेकर मैक्सिमम चालीस से पचास हजार रुपए तक का अर्निंग कर सकते हो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चलिए थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में।